हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ केमिस्ट्री का अंतिम चैप्टर जो है जैव अणु, जिसका हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे, जो है न्यूक्लिक अम्ल। तो न्यूक्लिक अम्ल किसे कहते हैं, इसका परिभाषा क्या होता है और सबसे इंपॉर्टेंट न्यूक्लिक अम्ल का कार्य क्या होता है, पूरा हम डीप में डिस्कस करने वाले हैं। और आप देख सकते हैं कि प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में किस प्रकार पूछा जाता है कि न्यूक्लिक अम्ल क्या होते हैं, इसके महत्वपूर्ण कार्य लिखिए। 2016 में, 17 में, 18 में, 19 में, 20 में ये लगातार क्वेश्चन पूछा गया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूरा हम डीप में डिस्कस करेंगे। नीचे आपको क्वेश्चन भी दिखाई दे रहे होंगे। तो चलिए दोस्तों हम समझ लेते हैं न्यूक्लिक अम्ल किसे कहते हैं। ठीक है, यहाँ पे हमने लिखते हैं न्यूक्लिक अम्ल। तो न्यूक्लिक अम्ल सबसे पहले किसे कहते हैं इसे समझ लेते हैं। न्यूक्लिक्स, न्यूक्लिक मतलब नाभिक, जैसे हम कहते हैं केंद्रक कहते हैं। तो समझिएगा इसका मतलब क्या हुआ कि मतलब ऐसा कार्बनिक पदार्थ जो कोशिका के केंद्रक में पाया जाता है, जो कोशिका होता है, ये सपोज डेट, आप सपोज डेट ऐसे मान लेते हैं कि ये कोशिका है, ठीक है। तो कोशिका के जो केंद्रक में पाया जाता है उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को जो कोशिका के केंद्रक में पाया जाता है उसी को न्यूक्लिक अम्ल हम कहते हैं। ये सपोज डेट कोशिका है, आइए इसका केंद्रक है, तो जो केंद्रक में पाया जाएगा वही क्या कहलाएगा, वही न्यूक्लिक अम्ल कहलाएगा। परिभाषा हमने क्या लिखा है कि मतलब परिभाषा हमने ऐसे लिखा है कि ये कार्बन मतलब ये ये मतलब जो न्यूक्लिक अम्ल होते हैं, तो न्यूक्लिक अम्ल कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन व फास्फोरस युक्त जटिल कार्बनिक यौगिक होते हैं। मतलब कि जो न्यूक्लिक अम्ल होते हैं वो कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन व फास्फोरस युक्त, मतलब इन सभी से मिलकर बना जटिल कार्बनिक यौगिक होते हैं जो कोशिका के केंद्रक में पाए जाते हैं, जो कोशिका के केंद्रक में पाए जाते हैं, इसे इसलिए इसे न्यूक्लिक अम्ल हम कहते हैं। बात समझ में आ गया होगा आपको कि न्यूक्लिक अम्ल किसे हम कहते हैं, क्यों कहते हैं, क्योंकि ये कोशिका के केंद्रक में पाया जाता है। ठीक है, अब किससे मिलकर बना होता है, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन व फास्फोरस से, फास्फोरस से मिलकर बना होता है। और ये कैसा होता है, एक जटिल कार्बनिक यौगिक होता है। तो आप कह सकते हैं ना कि कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और फास्फोरस से मिलकर बनने वाला एक जटिल कार्बनिक यौगिक होता है जो कोशिका के केंद्रक में पाया जाता है, उसे हम न्यूक्लिक अम्ल कहते हैं।
आशा करता हूं समझ गए होंगे। उसके बाद समझिएगा जो न्यूक्लिक अम्ल होते हैं इसके दो प्रकार होते हैं, एक होता है आरएनए और एक होता है डीएनए, जिसे हम डीएनए आरएनए मतलब कहते हैं। तो समझिए यहाँ पे हमने लिखा है, देखिए इसके बाद रेड में हमने कुछ इंपॉर्टेंट चीज ये डिस्कस किया है कि ये अनुवांशिक सूचनाओं के वाहक होते हैं। अनुवांशिक सूचनाओं के वाहक का मतलब कि यही जो न्यूक्लिक अम्ल ही है, यही जो क्या करते हैं, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जो गुण होते हैं, जो उनके गुण होते हैं वो पहुंचाते हैं। ठीक है, जैसे माता पिता का गुण उसके अपने जो उनके पुत्र होते हैं, बच्चे होते हैं, उनमें पहुंचता है। तो एक पीढ़ी का जो गुण होता है वो दूसरी पीढ़ी में पहुंचता है इन्हीं के द्वारा, न्यूक्लिक अम्ल के ही द्वारा। तो उसके बाद हमने लिखा है न्यूक्लिक अम्ल के मुख्य दो प्रकार होते हैं। इनके अगर हम प्रकार पे बात करें तो पहला होता है जो है डीएनए, जिसे हम डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल कहते हैं। और याद रखेंगे कि जो डीएनए है ये कोशिका के केंद्रक में पाया जाता है, परंतु जो आरएनए, दूसरा प्रकार आरएनए है, आरएनए का मतलब राइबोस न्यूक्लिक अम्ल, जो कोशिका द्रव्य में पाया जाता है। किसमें? कोशिका द्रव्य में पाया जाता है। अब जो स्टूडेंट बायोलॉजी के होंगे वो समझ रहे होंगे कि केंद्रक क्या होता है, कोशिका द्रव्य क्या होता है, समझ रहे हैं। डीएनए मतलब डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल, आरएनए मतलब राइबोस न्यूक्लिक अम्ल। ठीक है, अम्ल कहें या एसिड कह सकते हैं। उसके बाद अब आता है हमारा कि इस क्वेश्चन में हमसे कहा गया महत्वपूर्ण कार्य बताइए। तो देखिए यहाँ पे हमने लिख दिया न्यूक्लिक अम्ल के महत्वपूर्ण कार्य या कार्य। अब समझिएगा न्यूक्लिक अम्ल का कार्य वही होगा जो डीएनए और आरएनए का कार्य होता है, क्योंकि डीएनए आरएनए किसमें पाए जाएंगे, किसके प्रकार है, न्यूक्लिक अम्ल के ही तो प्रकार है ना। तो इसलिए डीएनए और आरएनए का जो कार्य होगा वही कार्य हम लिख सकते हैं न्यूक्लिक अम्ल का भी कार्य। ठीक है, तो इससे कंफ्यूज नहीं होना है आपको। वही बात हमने लिखा है। पहला हमारा इंपॉर्टेंट जो इसका कार्य है कि डीएनए अनुवांशिकता, जो अनुवांशिकता का रासायनिक आधार है। डीएनए कहें या न्यूक्लिक अम्ल भी लिख सकते हैं, बट न्यूक्लिक अम्ल में भी दो होते हैं ना, तो इसलिए हम डीएनए का नाम ले रहे हैं। तो जो डीएनए होता है वो अनुवांशिकता का रासायनिक आधार होता है, मतलब एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में गुणों का ट्रांसफर करने में जो मुख्य आधार होता है वो किसका होता है, जो डीएनए का ही होता है। ठीक है, दूसरा, डीएनए लाखों वर्षों तक किसी प्रजाति की पहचान बनाए रखता है। बिल्कुल सही बात है, डीएनए ही है जो लाखों वर्षों तक एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पीढ़ी तक अपने जो गुण है उसको ट्रांसफर करते रहता है। तो वही बात कहा जा रहा है कि लाखों वर्षों तक अपनी पहचान को बनाए रखता है डीएनए। ठीक है, वो खोता नहीं है। डीएनए लाखों वर्षों तक किसी प्रजाति की पहचान को बनाए रखता है। ऐसा नहीं है कि डीएनए ही तो है, यही तो है जो हमें बताता है डीएनए से ही बताता है कि कहाँ पर मुंह होना चाहिए, कहाँ पर आँख होना चाहिए, कि आ, कौन बताता है बताइए, कौन बताता है कि जो माँ है, माँ के पेट में अगर मान लेते हैं बच्चा है तो वो बच्चे के हाथों में कितनी अंगुलियाँ होनी चाहिए, कहाँ नाक होना चाहिए, कहाँ कान होना चाहिए, ठीक है, ये सब कौन बताता है? तो डीएनए ही तो बताता है ना, क्योंकि लाखों वर्षों तक ये अपनी पहचान को बनाए रखता है, इसीलिए बता देता है। नहीं तो कहीं आँख पीछे हो जाएगा, ऐसे भी हो सकता है ना, everything is possible, but DNA जो है ये लाखों वर्षों तक पहचान बनाए रखता है, इसलिए ऐसा नहीं होता, ठीक है, ज़्यादातर ऐसा नहीं होता है, किस किस किसी किसी केस में थोड़ा बहुत डिफेक्ट हो जाता है, ठीक है। अगला आता है डीएनए के रिफ्लेक्शन से माता पिता का लक्षण संतानों में पहुंचते हैं, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। इसी के डीएनए के ही रिफ्लेक्शन से ही क्या होता है, माता पिता के जो लक्षण होते हैं, जो गुण होते हैं, वो संतान में पहुंचते हैं, ठीक है। अगला आता है न्यूक्लिक अम्ल कोशिकाओं में प्रोटीन का संश्लेषण करते हैं। बात सही है कि कोशिकाओं का कोशिकाओं में जो प्रोटीन का संश्लेषण होता है वो कौन करता है, न्यूक्लिक अम्ल द्वारा ही होता है। परंतु याद रखेंगे न्यूक्लिक अम्ल में भी कौन है जो कोशिकाओं में प्रोटीन का संश्लेषण करता है, तो वो ही है आरएनए। इसलिए हमने नीचे लिखा है कि, कि प्रोटीन का संश्लेषण तो आरएनए करता है। मतलब रियलिटी तो ये है कि न्यूक्लिक अम्ल में जो आरएनए होता है वही प्रोटीन का संश्लेषण करता है। बात समझ में आ रही है? तो या तो आप जहां पर डीएनए लिखेगा वो न्यूक्लिक अम्ल भी लिख सकते हैं, बट यही होगा डीएनए लिखेंगे तो और भी बेटर रहेगा, ठीक है। तो ये हुआ न्यूक्लिक अम्ल का कार्य। ये मुख्य आपको पांच कार्य लिख देना है, ये सब लिख देंगे आपको आसानी से फुल नंबर मिल जाएंगे। यदि आपको समझ में आ रहा है ना तो सपोर्ट करते हुए चलना है आपको। जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं उनको ज़रूर उनसे बताइएगा, आप भी इस चैनल से पढ़ाई कीजिए, उनके पास वीडियो को लिंक को शेयर कीजिएगा। और कोई भी टॉपिक है, सपोज मान लेते हैं कभी आपको कोई टॉपिक है जो आपको समझ में नहीं आता फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, तो आप केवल उस टॉपिक का नाम लिखिए यूट्यूब पर, अंत में हमारे चैनल का नाम लिखकर सर्च करेंगे, वीडियो आपको मिल जाएंगे। जैसे न्यूक्लिक अम्ल पढ़ना है तो न्यूक्लिक अम्ल BROTHER SIR इतना लिख के सर्च कीजिएगा, वीडियो आपको मिल जाएगा, आसानी से मिल जाएगा, ठीक है ना। तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए।